Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया winter special recipe लेके आई हूँ। विंटर में स्पेशली हमारे जोड़ों में दर्द, बदन में दर्द, इन्फ्लेमेशन होती है तो बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, उसके लिए ये ये जो रेमेडी है बहुत ही बढ़िया है। साथ ही में ये छोटे बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को काम आएगा। छोटे बच्चे आजकल बहुत ज़्यादा ऑनलाइन रहते हैं, उनकी आंखों पर स्ट्रेस पड़ता है, नर्वस सिस्टम को ये बूस्ट करता है, इंप्रूव करता है, तो ये जो रेमेडी है वो ज़रूर आप बनाएं। तो यहाँ मैंने छुआरे ले लिए हैं साथ, और उतने ही मैंने बादाम ले लिए हैं। दोनों को आप बराबर मात्रा में ले सकते हैं या कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसे सबसे पहले हम वॉश करेंगे अच्छी तरह से दो पानी से, और इसके बाद फ्रेंड्स हम इसको पानी में ऐड करके रख देंगे रात को, क्योंकि इसे छः से सात घंटे भिगोना ज़रूरी है ताकि इसकी जो प्रॉपर्टीज़ है और भी अच्छी तरह से सारी हमें मिल सके। तो चलिए मिलती हूँ बाद में। तो यहाँ ओवरनाइट मैंने इसको सोक करके रखा था। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से फूल चुका है, और छुआरे का जो ऊपर का भाग है ना वो ज़रूर निकाल के आप भिगोए, मैं आपको बताना भूल गई। ये इतने सॉफ्ट हो चुके हैं, देखिए हाथ से ही आप इस तरह से कर रहे हैं ना, ये आराम से खुल रहा है और अंदर की जो बीज है वो आप निकाल दें। आप चाहे तो इसमें फ्रेश खजूर का भी यूज़ कर सकते हैं या आप ये सूखे जो छुआरे होते हैं उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप सारे में से बीज इस तरह से निकाल लें और जो बादाम है उसको छील ले। बादाम को आसान तरीके से कैसे छीलना है ये मैंने ऑलरेडी आपसे शेयर किया था, तो उस तरीके से छील ले या सोक की हुई अच्छी तरह से है तो इसी तरह से आप छील सकते हैं। तो यहाँ मैंने दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से वापस वॉश करके ले लिया है। अब मिक्सी जार ले लेंगे और इसमें ये छुआरे को कट करके डालेंगे। कट करके इसलिए डालेंगे ताकि इसका जो पेस्ट है बहुत ही अच्छा बन सके। ये सौ बीमारियों से भी ज़्यादा बीमारियों पे इफेक्टिव रिजल्ट देता है फ्रेंड्स, इसलिए आप इसे लेना शुरू करें और बच्चों को भी स्पेशली देना शुरू करें। इसको मैं कट करके डालूंगी क्योंकि इसमें हम बिल्कुल भी पानी या दूध नहीं ऐड करेंगे, इसे इसी तरह से पीसना है क्योंकि दोनों चीज़ अच्छी तरह से भिगोई हुई होती है तो ये आराम से इसका पेस्ट बन जाएगा। बादाम भी इसमें ऐड कर लूँगी और चलिए अब इसे पीस लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बिना पानी बिना दूध के इसका पेस्ट इस तरह से बन गया है। इस पेस्ट को आप स्टोर करके रख सकते हैं हफ्ते दस दिन तक, यानी कि आपकी टाइम की भी बचत होने वाली है और रोज़ आप healthy drink भी पीने वाले हो। तो इसको कैसे स्टोर करें ये आज मैं आपको बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगी। आप क्या करें, इसकी छोटी छोटी गोलियां बना ली। ये देखिए इस तरह से गोलियां बनाने से क्या होगा, आप एक एक इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर पूरा का पूरा पेस्ट आप अगर स्टोर करते हैं तो वो फिर फ्रीज हो जाएगा, क्योंकि हम इसे फ्रीज़र में करेंगे, फिर आपको सुबह सुबह दिक्कत आ सकती है। इससे बेटर है कि आप इस तरह से इसके पेड़े बना लें। ये देखिए तो जैसे मैं और मेरे हस्बैंड हम सुबह लेते हैं, मेरे बच्चे भी लेते हैं तो हम लोग इस तरह से मैं करके रख लेती हूँ ताकि चार लोगों के लिए बनाना है तो मैं चार गोलियाँ डाल दूँगी, दो लोगों के लिए बनाना है तो दो इस तरह से ऐड कर सकते हैं। तो ये पेस्ट आप हफ़्ते दस दिन आराम से फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए आपको बिना पानी या बिना दूध डाले इसका पेस्ट बनाना है ताकि हम इसे अच्छी तरह से स्टोर कर पाएँ। तो सारा मैंने इस तरह से इसके पेड़े बना लूँगी और ये आपको पहले फ्रीज करना है और फिर कोई कंटेनर में भर के रख लेना है। चलिए अभी फटाफट से इसका दूध बनाना शुरू करते हैं। दो कप मैंने यहाँ दूध बनाना है तो दो चम्मच मैं इस तरह से डाल दूँगी। अगर आप फ्रीजर में से टिक्कियाँ निकाल रहे हैं तो वो दो डाल दीजिए। अब इसको और इफेक्टिव बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ सौंठ का पाउडर। ये कैसे घर पे बनाना है ये भी बताया था, ये आप टोटली स्किप भी कर सकते हैं। दालचीनी डाल देंगे दो छोटे टुकड़े और एक इलायची को इस तरह से खोल के ही डाल दूँगी, क्योंकि हमें दूध को छानना नहीं है तो हम बाद में इसे निकाल लेंगे। अब मैं यहाँ फ्रेश हल्दी का टुकड़ा डाल रही हूँ। हल्दी भी घर पे कैसे बनानी है ऑलरेडी मैंने शेयर किया था, ज़रूर आप देखिए। हल्दी का पाउडर भी आप ऐड कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि वो केमिकल भरा ना हो, तभी हमें पूरे फायदे मिलेंगे। और फ्रेश हल्दी अभी काफ़ी मार्केट में मिल रही है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसके बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स है, मैंने ऑलरेडी मेरे टिप वाले वीडियो में शेयर किया था, तो ब्यूटी एंड ब्रेन्स पे वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये देखिए मैंने इसको अभी अच्छी तरह से बॉईल करूंगी। अभी अगर आपको मिठास ज़्यादा चाहिए तो आप इसमें मिश्री डालें, शुगर ना डालें, हम इसको हेल्दी बना रहे हैं तो आप मिश्री का यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज आप फीका दूध थोड़ा सा मीठा आपको चलेगा तो मिश्री भी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसे अच्छी तरह से आपको बॉईल करना है ताकि जो सारे बेनिफिट्स है वो दूध में आ जाए। और हम दूध को बिल्कुल छाने नहीं वाले हैं क्योंकि इसमें बादाम और छुआरे हैं तो वो हमें चाहिए। तो हल्का सा आप हल्दी डालेंगे ना, इसका कलर भी बढ़िया आएगा और हल्दी के बेनिफिट्स भी मिलेंगे। जब दूध बॉईल हो जाए तो आप इसमें से जो दालचीनी और जो हमने इलायची डाली थी वो आप निकाल लें और चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो इसे मैं इस तरह से सर्व कर रही हूँ जार में। ये देखिए बढ़िया सा हेल्दी सा हमारा winter special मिल्क रेडी है जो हेल्थ बेनिफिट से भरपूर है। इसे रोज सुबह आप पिए फ्रेंड्स, आपको मज़ा आ जाएगा। हफ्ते में ही आपको फ़र्क पता चलेगा, जोड़ों में दर्द है, बदन में दर्द है, आपकी याददाश्त शक्ति बढ़ जाएगी, नींद नहीं आ रही है, ये सारी बीमारियों का एक सोल्यूशन ये दूध है। सुबह सुबह ले लेंगे, आपको मज़ा आ जाएगा। और ये जो है मैंने जो बताया इसको स्टोर करने के लिए आप फ्रीज़र में रख दें, वो फ्रीज हो जाए, फिर आप कोई भी एयरटाइट कंटेनर में या जिप लॉक बैग में उसे स्टोर कर ले और सुबह सुबह जब आप दूध बना रहे हैं बस गर्म दूध में आप डाल दीजिए, वो अपने आप मेल्ट हो जाएगा। है ना, बहुत ही आसान तरीका, रोज़ सुबह आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। कैसी लगी ये आपको winter special recipe, उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा, लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.